Hello viewers, welcome to my YouTube channel paramount English study with Rajan sir. जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि जो हमने आपको बताया था कि विज्ञापन जो है न्यू एडवर्टीजमेंट, वो आपका जो आने का चांस था सेवनटीन के पहले हमने कहा था, और वो सेवनटीन के पहले, मार्च के पहले ही आने का चांस अभी भी बना हुआ है। इसमें जो तदर्थ शिक्षकों को लेकर के बात थी, आप जानते हैं कि कल का जो मैटर हुआ और जो निर्णय लिया गया माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में, और फिर उसके बाद माध्यमिक शिक्षा परिषद के द्वारा उसमें जो आपके प्रवक्ता डॉक्टर आर पी मिश्रा जी थे, उन्होंने इस बात को कहा कि हाँ, इसमें जो तदर्थ शिक्षक हैं, जिसमें 550 ऐसी संख्या है जो अब यहाँ पर लाभ पाने वाले हैं, यानी कि वो लोग अभी ऐसे थे जो कोर्ट के ऑर्डर पर अपना जो है सर्विस कर रहे थे और उनको वेतन मिल रहा था, तो ऐसे लोगों को राहत देने की बात की गई है। और जो अन्य लोग हैं उनको जो है वेटेज देने की बात की गई है। जैसा कि वेटेज को लेकर के यहाँ पर कई लोग हैं, विद्यार्थी के लोग हैं, मंच के लोग हैं और तरह के लोग हैं जो जा कर के इसका विरोध भी जता रहे हैं कि इतना बड़ा वेटेज ना दिया जाए। और सही भी है, वेटेज तो दिया जाए कुछ हद तक, अगर आवश्यक बहुत लगता हो तो, और नहीं लगता है तो वो फ्रेश कैंडिडेट्स का नुकसान ना हो। अगर आप उनको देना चाहते हैं तो दे दीजिए, लेकिन फ्रेश कैंडिडेट्स का जो है कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, ये आपको देखना ज़रूरी है। क्योंकि आप तदर्थ शिक्षकों को आप पूरा रख लो, कोई दिक्कत नहीं है, आप उनको नौकरी दे दो, जितने हैं सबको आप नौकरी दे दीजिए, इसमें किसी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। दिक्कत तब हो रही है जब जो फ्रेश कैंडिडेट्स हैं उनको जब आकर के यहाँ पर फिर जीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा, समस्या वहाँ खड़ी हो रही है। तो अगर फ्रेश कैंडिडेट्स के लिए आप स्पेशल उनका अलग से सीट निकालिए, जगह निकाल दीजिए जिसमें तदर्थ शिक्षकों की सीट को अलग रखा जाए, तो कोई समस्या नहीं है। आप जितने तदर्थ शिक्षक हैं आप उनका सबका ज्वाइनिंग करा दीजिए, सब लोगों को आप नौकरी दीजिए, सब लोगों को वेतन दे दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जो फ्रेश कैंडिडेट्स हैं उनके लिए अलग विज्ञापन, जितनी सीट हैं जगह है उनका अलग निकाल करके उनका पूरा विज्ञापन में उनका अलग जगह दे करके स्पेशल उनका केवल उनका भी परीक्षा और इंटरव्यू करा दिया जाए। तदर्थ शिक्षकों को आप परीक्षा कराइए, इंटरव्यू कराइए, आप वैसे ही रख दीजिए, उनको ऐसे नौकरी दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फ्रेश कैंडिडेट का नुकसान करके ऐसा नहीं होना चाहिए, इस चीज़ को मैं कह रहा हूँ। तो इस पर ध्यान देना होगा कि किसी को वेटेज दे दिया जाए और किसी को जो है शून्य से जीरो से लड़ाई करना पड़े फ्रेश कैंडिडेट को, वो कितना परिश्रम मेहनत करेगा। तो इस चीज़ की स्थिति ना बने, इसके लिए लोग विरोध जता रहे हैं। चलिए ठीक है, ये विरोध जो जता रहे हैं उसमें आप लोगों को एक एडवांटेज तो मिल जाएगा। जैसे कि जो विज्ञापन आने की बात है, आपको बताए थे संख्या नहीं बढ़ रही है, वो संख्या जो आपका बताया गया था कि आपका अबाउट फिफ्टीन थाउजेंड, पंद्रह हज़ार पाँच सौ आठ जो संख्या है कि उसी का ही विज्ञापन जो है एडवर्टीजमेंट संशोधित करके जारी करने की बात हो रही है। अब उसको ही देने की ये बात हो रही है, जबकि सीटों की संख्या जो है वो पच्चीस हज़ार से ऊपर खाली है।
तदस्थ शिक्षकों को जोड़ दिया जाएगा तो वो चला जाएगा तीस हज़ार से ऊपर चला जाएगा, पैंतीस से ऊपर चला जाएगा। लेकिन यह है कि जो आपका फ्रेश होना चाहिए जगह, वो तो कम से कम कुछ नहीं तो बाईस हज़ार से ऊपर निकलना चाहिए, लेकिन नहीं पंद्रह हज़ार के ऊपर ही दे रहे हैं वो। और जो है वो डे विज्ञापन, जैसा कि पीजीटी टीजीटी के लिए लोग वेट कर रहे हैं इतने लंबे समय से, और आप इसमें देख सकते हैं स्क्रीन में भी कि जिस प्रकार से जो हुआ है कि एक बड़ी पहल किया गया है कि अब पाँच सौ पचास तदस्थ शिक्षकों को जो है अब उनको नियमित करके जो है उनको उसी प्रकार से वेतन दिया जाए, कोर्ट के आर्डर के अनुसार उनका कार्य चलता रहे। और जो अन्य विज्ञापन की बात है वो विज्ञापन भी जल्दी से दे करके और लोगों का अप्लीकेशन ले करके उनका परीक्षा जल्दी से जल्दी कराया जाए। आपको बताया था ना कि मई में एग्ज़ाम होने का चांस लास्ट वीक में हो सकता था, सेकंड थर्ड वीक में, फोर्थ वीक में, लेकिन वो कॉलेज केंद्र अवेलेबल ना होने की स्थिति में नहीं हो पाएगा। वो हो पाएगा तो जून में ही हो पाएगा। वो भी आपका, आपको हम बताए थे कि आपका वो सेकंड वीक में होने का चांस सबसे ज़्यादा रहेगा, सेकंड और थर्ड वीक में। और फिर एक बार यही कहेंगे कि इस बार टीईटी लागू नहीं होने जा रहा है। टीईटी लागू जो होगा वो two thousand, two thousand twenty two जो होगा 2022, उसके बाद का जो वैकेंसी आएगा विज्ञापन, उसमें जो है लागू किया जा सकता है। तो ये था आपको जानकारी। रिजल्ट के बारे में है, कला का रिजल्ट होने में देर होगा जैसी जानकारी मिली है, पच्चीस अगस्त, पच्चीस मार्च भी जा सकता है आपका रिजल्ट। लेकिन एक चीज़ ये पता चला है कि पीजीटी आर्ट का रिजल्ट 25 के पहले आ जाएगा और जो टीजीटी आर्ट का बॉयज़ का रिजल्ट है वो आपका आने में लेट होगा, वो 25 तक आएगा। और एक बच्चा आपका कॉलेज अलॉटमेंट हिंदी का, हिंदी में लोग पूछ रहे हैं पीजीटी और टीजीटी दोनों का कॉलेज अलॉटमेंट, तो दोनों का कॉलेज अलॉटमेंट एक साथ होने का ही चांस बन गया है, एक साथ ही आएगा शेड्यूल उसका। और वो आपका जो है वो 12 से 15 अप्रैल के बीच में आ सकता है, यानी 14 अप्रैल को चांसेस ज़्यादा है। हम आपको, आपको बता चुके हैं वीडियो में पहले भी। ये है आपकी कंडीशन। बचता है वेटिंग लिस्ट, तो वेटिंग लिस्ट के लिए जो जो प्रोसेस चल रहे हैं, कोर्ट में चल रहा है, डेट लगी हुई है, 8 मार्च का लगा हुआ है। संस्कृत का लेकर के मामला भी कोर्ट में है और एसएसटी का भी लेकर मामला कोर्ट में है और कला का भी मैटर जो है कोर्ट में है। तो इतने मामले भी कोर्ट में हैं। और बाकी और जो रिजल्ट आने का चांस है जैसे सी-, सिविक्स का है, तो सिविक्स का रिजल्ट भी आने का चांस है और वो उम्मीद है कि 15 मार्च के बाद वो भी रिजल्ट दिया जाएगा पीजीटी सिविक्स का। तो ये था अब तक का। और बाकी और जानकारी जो हमको मिल पाती है वो आपको हम अवश्य देंगे। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत thanks. Have a nice.